चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का wifistudy channel पर, changing the way of learning. wifistudy is a part of Unacademy. नमस्कार, स्टार्ट करते हैं अपने session को। एक बारी कमेंट बॉक्स पे लिखिएगा, क्या मैं आपको विजिबल हूँ, जल्दी से बताइएगा। आ, क्या एक बारी जल्दी से बताइए, am I visible to everyone? चलिए उसके बाद ना अभी जैसे हमने एक दो तीन चार कितने कर लिए, चार कर लिए शायद, फिफ्थ और सिक्स करते हैं ना। यहाँ पर मॉक पेपर फिफ्थ और सिक्स, जो कंटिन्यूसली देख रहा है उसे पता होगा कि कितने कर लिए हैं कितने करने हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। आप सभी के सभी बच्चे जो हैं सात बजे मुझसे रेगुलरली पढ़ सकते हैं। Telegram channel Aman sir wifistudy जरूर ज्वाइन करें, सो that कि आपको पीडीएफ मिल सके, ईजी रहे आपके लिए। कल करंट अफेयर होगा सुबह साढ़े छः बजे, तो उसके लिए तैयार रहिएगा, है ना। तो इम्पोर्टेंट है वो क्लास करंट अफेयर की सबसे ज़्यादा। वर्ल्ड अफेयर का वीडियो तो खैर आएगा ही आएगा। फ्री क्लासेस आप देख सकते हैं अनअकैडमी पे, live Aman refer code use करें। एट पी एम पे हमेशा होता है free class. Amandeep Sharma profile search कर लीजिएगा आप। जो बैचेस हैं वो भी अवेलेबल हैं, नए बैचेस हमेशा आपको अवेलेबल होते हैं, जैसे ये, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, ठीक है, अभी हम ना दो पेपर करेंगे, एक इस क्लास में और एक नेक्स्ट क्लास में। पंद्रह पंद्रह मिनट का पेपर होगा। देखते हैं अब परफॉर्मेंस देखते हैं किसकी कितनी है। पच्चीस ही क्वेश्चन करने हैं और अच्छा परफॉर्म करिएगा, ठीक है। Let's see कि पच्चीस क्वेश्चन में कौन कितना अच्छा परफॉर्म करता है, ठीक है, है ना। नए बैचेस आपको जो ज्वाइन करने को मिल रहे हैं वो आपके ssc गोल में गेट क्लिक करना, refer code live Aman use करना, मन सिलेक्ट करना, ठीक है। चलिए मैं टारगेट देता हूं आपको, आप सभी को टारगेट देता हूं कि आपका टारगेट है कि आप इस पेपर में सारे क्वेश्चन होंगे ए टू जेड क्वेश्चन, एक भी नहीं छोड़ूंगा। पच्चीस में से आपको कितने लेके आने हैं, एटीन प्लस लेके आने हैं। जिसके एटीन प्लस आ जाए, ठीक है, वो बता देना कि हाँ भाई आगे एटीन प्लस। स्टार्ट करें पेपर को, जल्दी से एक बार कमेंट बॉक्स पे लिखिएगा, स्टार्ट करें। एक ही पेपर करेंगे लेकिन पूरा एटीन प्लस लाने आपको।
है ना, 18 प्लस लाने। चलिए मैं स्टार्ट कर रहा हूं पेपर को। पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा। What happen when a drop of glycerol is added to KMnO4 potassium permanganate? ठीक है, बताइएगा what happen to the drop of glycerol जब उसको हम किस में ऐड करते हैं, KMnO4 में डालते हैं, जल्दी से बताइएगा। थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन है, पहले ही क्वेश्चन मुश्किल है, 18 प्लस का टारगेट है आपका, ठीक है। चलो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, there is a violent explosion, ठीक है, खतरनाक एक्सप्लोजन होगा, ठीक है, विस्फोटक टाइप, क्योंकि यार KMnO4 के साथ ग्लिसरॉल है ना, वैसे भी डेडली कॉम्बिनेशन लग रहा है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, सी। पहला क्वेश्चन आप लिस्ट आउट कर लो कि आपको पहला क्वेश्चन का आंसर आता था कि नहीं, ठीक है। चलिए दूसरा देखिए, हाँ जी, इसमें से कौन सा दो टीम है जो कि जिन्होंने पहला ऑफिशियल इंटरनेशनल क्रिकेट मैच खेला? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बताइएगा कौन सी दो टीमों के द्वारा पहला ऑफिशियल जो है इंटरनेशनल क्रिकेट मैच खेला गया। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, किसके द्वारा, ठीक है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का बेटा, यूएसए और कनाडा के द्वारा, ठीक है। बस ये ऑफिशियल था, उसके बाद इन्होंने आई थिंक, ठीक है, मैच खेला ही नहीं, है ना। <laughs> चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कमेंट करिएगा, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, ये टीम जो है इन्होंने उसके बाद मैच ऑलमोस्ट नहीं खेले, वी ऑल नो, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, what is the ratio of length and breadth of national flag? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। बेटा थोड़े ना आंसर थोड़े अलग होते हैं ना, तो वो आप जानो कि ये आंसर अलग हैं, ठीक है। चलिए आंसर क्या इस क्वेश्चन का बताइएगा। Length and breadth of national flag कितना है रेशो में, अगर हम पूछें तो आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का, बताइएगा। रेशो में कितना लेंथ और ब्रेथ है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा। चलिए अगर मैं बात करूं रेशो में लेंथ और ब्रेथ कितना है, तो आंसर है इस क्वेश्चन का दोस्तों तीन रेशो दो, है ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, हमारा संविधान कौन सी पोस्ट मेंशन नहीं करता, जल्दी से बताइएगा। बेटा दो क्लासेस रखी हैं, एक ये क्लास 25 क्वेश्चन का एक पेपर और दूसरी क्लास कंटिन्यूएशन में करा देंगे, 15-15 मिनट का पेपर है, जल्दी से दे दो, फिर आराम से सुबह क्लास होगी, ठीक है, है ना। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, constitution of India does not mention the post of which of the following, answer क्या है?
चलिए, तो कॉन्स्टिट्यूशन मेंशन नहीं करता डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट, ये हम बनाते हैं लेकिन होती नहीं है, ठीक है, है ना। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। सॉइल वाटर टेंशन को मेजर करने के लिए इसमें से कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाता है? जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। सॉइल वाटर टेंशन को मेजर करने के लिए इसमें से कौन सा इंस्ट्रूमेंट जो है यूज किया जाता है? जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए, तो हम इसमें क्या यूज करते हैं, तो इस क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर है टेंसिनोमीटर, ठीक है। वी यूज टेंसियोमीटर जो है हम इसे यूज करते हैं, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए why does black board appears black in colour? Black board हमें काला ही क्यों दिखाई देता है? जल्दी से बताइए वाई ब्लैक बोर्ड हमें काला ही क्यों दिखाई देता है, जल्दी से बताइएगा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए, तो ब्लैक बोर्ड हमें काला क्यों दिखाई देता है? क्योंकि it absorb all the colour, सारे कलर्स को एब्जॉर्ब कर लेता है, इस वजह से, है ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए। ठीक है, हाँ जी बताइए इस क्वेश्चन का answer, in which Hindu month, ठीक है, तेजा दशमी जो है सेलिब्रेट करते हैं, कौन से हिंदू मंथ में हम तेजा दशमी को सेलिब्रेट करते हैं? ठीक है, बताइए। थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन है, हालांकि पेपर में आया हुआ है क्वेश्चन तो हमें पता होना चाहिए, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, ठीक है, भाद्रपद जो है ये वर्ष मंथ है जिसमें हम तेजा दशमी को सेलिब्रेट करते हैं। थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, कार्तिक का महीना नहीं होता दोस्तों। Which among the given is the good conductor of heat but the bad conductor of electricity? इसमें से कौन सा है जो हीट का तो गुड कंडक्टर है लेकिन इलेक्ट्रिसिटी का बैड कंडक्टर है? जल्दी से बताइए, मुश्किल क्वेश्चन है ये भी, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। मैं थोड़ा समय भी दे रहा हूं इसमें क्योंकि ना हम ये दो प्रॉपर टेस्ट करेंगे, दो प्रॉपर टेस्ट करेंगे, एक ये इस इस session में और एक दूसरे session में जो लास्ट में आपको लिंक भेजूंगा टेलीग्राम चैनल पे आज का, ठीक है। बस वो लास्ट होगा, वो देखिए, उसके बाद सुबह मिलते हैं साढ़े छः बजे करंट अफेयर में, ठीक है। आंसर है मेका, इसका आंसर है proper good conductor of heat but the bad conductor of electricity. Longest river in the world, दुनिया की सबसे लॉन्गेस्ट रिवर कौन सी है? तो दोस्तों आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? नील नदी है। ये तो खैर आसान है, सभी को आता होगा, आई काउंटेड कि आपको सभी को आता है। बैटल ऑफ हल्दी घाटी कौन से वर्ष में हुई, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। बैटल ऑफ हल्दी घाटी जो है कौन से वर्ष में हुई, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है?
चलिए दोस्तों, अगर मैं बात करूं कि भाई बैटल ऑफ हल्दी घाटी जो है कौन से वर्ष में हुई, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, तो इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, 1576 इसका आंसर है, 1576 इसका आंसर है। बैटल ऑफ हल्दी घाटी 1576 में हुई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा सकता है। चलिए तो आंसर इस क्वेश्चन ये है, where is the temple of goddess Tripura, ठीक है, सुंदरी जो है सिचुएटेड है कहाँ पे, गॉडेस त्रिपुरा सुंदरी जो है इनका टेम्पल कहाँ पर सिचुएटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइए। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा, याद रखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर है ये टेम्पल कहाँ पर सिचुएटेड है। चलिए अमृत गुप्ता एक पेपर और इसके बाद, ठीक है, बंसवारा इसका आंसर है, एक पेपर और इसके बाद। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइएगा, how many languages has have recognised by constitution. ये अभी पेपर में हुआ था एक में, तो आपको आता होगा ये क्वेश्चन का आंसर कि भाई इस क्वेश्चन का आंसर है 22। ठीक है, एक और क्वेश्चन देखिए, what can be the maximum interval between two session of parliament. दो पार्लियामेंट के सेशन के बीच में मैक्सिमम इंटरवल क्या हो सकता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइएगा। ठीक है, तो दोस्तों मैक्सिमम इंटरवल क्या हो सकता है, है ना, इंपॉर्टेंट है, मैक्सिमम इंटरवल क्या हो सकता है, छह मंथ का, है ना, छह मंथ का हो सकता है, और कोई ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं है। कौन सा इसमें से, ठीक है, वेसल है जो कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को, ठीक है, बॉडी पार्ट से हार्ट में दोबारा लेके आता है। कोई ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को बॉडी पार्ट से, ठीक है, हार्ट तक दोबारा लेके आता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक है दोस्तों, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर है वेन्स, इसका आंसर है। ठीक है, डियर अनालिका बिल्कुल हो गए, ठीक है, क्या किया जाए। Enzymes are sensitive to which of the following, answer क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए तो answer enzymes are sensitive to which of the following, बड़ी बेसिक सी बात है कि these are sensitive to heat, poison, pH, सभी को सेंसिटिव है, है ना। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए, ये टेलीग्राम चैनल पे ना अभी एक लास्ट पेपर का लिंक आएगा, लास्ट पेपर 25 नंबर का, सबसे डिफिकल्ट, वहां आप 25 में से 15 ले आना, फिर क्लास को एंड करेंगे आज की, फिर कल सुबह मिलेंगे। ठीक है, लास्ट पेपर का लिंक आएगा, 15 मिनट लूंगा हार्डली आपके, 15 मिनट से ज़्यादा नहीं लूंगा आपके।
वर्ल्ड लॉन्गेस्ट रिवर नाइल है, अभी हमने पढ़ा, ठीक है। ये कौन से कॉन्टिनेंट में, आसान क्वेश्चन ये तो खैर, कौन से कॉन्टिनेंट में, आंसर है अफ्रीका, ठीक है, we all know Africa continent में है, है ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, ठीक है, बताइए, if the president wants to give up his resignation, राष्ट्रपति को अपना त्याग पत्र किसे देना पड़ता है, बताइए, ठीक है, राष्ट्रपति को अपना त्याग पत्र किसे देना पड़ता है, ठीक है दोस्तों, राष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र किसे देना पड़ता है, उपराष्ट्रपति को, ठीक है, राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देते हैं, ठीक है। चलिए तो आंसर क्या है, Bhopal tragedy was caused by which of the following, बताइए कौन सी गैस रिलीज हुई थी भोपाल ट्रेजेडी में, जल्दी से बताइए। चलिए तो आंसर क्या है, ठीक है, गुड कमलेश, गुड प्रकाश, <laughs> ठीक है, मिथाइल आइसोसाइनेट, ऐसे ही बच्चे चाहिए। How many amendments have been made, ठीक है, अब देखो यार इसको हम नहीं करेंगे, स्किप करेंगे इसको, क्योंकि अमेंडमेंट होते रहते हैं तो उसमें कोई हम स्पेसिफिक नहीं बता सकते। बताइए राजस्थान जो स्टेट है उसका शेप कैसा, अब ये थोड़ा सा ना, अब ये क्वेश्चन ऐसा आ गया कि आपने मैप पे कभी फोकस किया हो तो आपके लिए क्वेश्चन आसान है, नहीं किया हो तो भाई फिर तो कोई क्या ही कर सकता है। इर्रेगुलर रेक्टेंगल है, बहुत सिंपल सा है कि जो अगर मैं बात करूं राजस्थान की तो कुछ इस तरीके से है, ठीक है, है ना, तो ये इस तरफ राजस्थान पड़ता है तो इरेगुलर रेक्टेंगल की तरह बनता है। ये एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताइए। How many fundamental rights are there in the constitution, कितने फंडामेंटल राइट्स है, ठीक है दोस्तों, अगर आपसे ये पूछा जाए कि भाई कितने फंडामेंटल राइट्स हैं तो आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर छः है, ठीक है, छः इसका आंसर है। तो एक और क्वेश्चन देखते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर बताएगा, ठीक है, ये तो हो गया आसान था क्वेश्चन। हमारे फ्लैग में अशोका व्हील में कितने स्पोक्स हैं, बताइए कितने स्पोक्स हैं, आंसर क्या है इस क्वेश्चन में, बताइए कितने स्पोक्स हैं, आंसर क्या है, है ना, आंसर क्या है दोस्तों बताइएगा। सबसे मुश्किल पेपर अभी बाकी है, लास्ट क्लास सबसे मुश्किल पेपर, ये सभी को आता है, है ना। अभी आप स्कोर बता देना, 18 और 15 का टारगेट है बस आपका, फिर सुबह करंट अफेयर पढ़ेंगे आराम से। पैराफिन वैक्स जो है कैंडल बनाने के लिए यूज होती है, ठीक है, और ये किससे ऑब्टेन होती है, सब अभी आज तक हमने सिर्फ यही पढ़ा कि कैंडल बनाने के लिए क्या यूज होता है, ऑब्टेन किससे होता है ये बताइए।
ठीक है दोस्तों, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ये किससे ऑब्टेन होता है? पेट्रोलियम वैक्स भी कहते हैं इसे, ठीक है, क्योंकि इसी से ऑब्टेन होता है। Name the first country which adopted the preamble for its written constitution. ठीक है, बड़ा आसान है, हमने भी इन्हीं से ही लिया है। <laughs> ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का कि first country to adopt the preamble for its written constitution. Answer क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा। ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए। चलिए दोस्तों, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का कि इस क्वेश्चन का आंसर है अमेरिका। ठीक है, अमेरिका इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, देखिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कितनी फंडामेंटल ड्यूटीज हैं, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन। ठीक है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कितनी फंडामेंटल ड्यूटीज हैं, तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन, ग्यारह है, है ना, ग्यारह फंडामेंटल ड्यूटीज हैं। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइएगा। चलिए यार, मेरा मन कर रहा है मैं एक और पेपर करा दूं, चलो, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। हम क्या करते हैं, एक पेपर जो है हम करते हैं सेकंड क्लास में, ठीक है, जो मेरा मुश्किल सेट का एक पेपर है ना, जो सबसे मुश्किल है, ठीक है, that we are going to do now. मैं पाँच मिनट में आपको अपने Telegram channel Aman sir wifistudy पे लिंक भेज रहा हूँ, और वैसे भी आप इधर से भी जुड़ सकते हो, ठीक है, इस पे लिंक भेज रहा हूँ। पाँच मिनट में आपकी क्लास स्टार्ट हो जाएगी। फाइनल पेपर होगा, पच्चीस क्वेश्चन का एक ही पेपर होगा, धमाकेदार पेपर होगा, चैलेंज होगा, पंद्रह प्लस नंबर लेके आओ बस इतना, ठीक है, पंद्रह प्लस नंबर। इस टेलीग्राम पे मैं पांच मिनट में आपको लिंक प्रोवाइड करा रहा हूं। लास्ट है, पंद्रह प्लस नंबर लाने हैं और पंद्रह ही मिनट आपको लगेंगे, ठीक है। चलिए, तो बस नेक्स्ट लिंक आपका आ रहा है टेलीग्राम चैनल पे, देख लीजिएगा, है ना। और जो बैचेस है तो वो तो मैं आपको बता चुका हूं कि आपको सितंबर ऑफर के लिए नए बैचेस भी मिल रहे हैं, तो आप इसे ज़रूर देखें, है ना। जो नए बैचेस हैं, देखो थ्योरी पढ़नी है आपको बेस्ट तरीके से, ssc गोल सिलेक्ट करना है, ठीक है, कैप्शन में क्लिक करना है, रेफर कोड लाइव हम यूज़ करना है और मंथ सेलेक्ट करना है, ये तरीका रहेगा। इसमें आप रेफर कोड यूज़ करके सारे ऑफर्स ले सकते हो, सारे सब्जेक्ट सारे टीचर्स अवेलेबल होंगे, ठीक है। तो मिलते हैं लास्ट पेपर में, सबसे मुश्किल है ना, पंद्रह मिनट का एफर्ट होगा। टेलीग्राम चैनल पे मैं आपको लिंक प्रोवाइड करा रहा हूँ, ठीक है, Aman Sir wifistudy पे, है ना।
चलिए धन्यवाद आप सभी का, मिलते हैं पाँच मिनट बाद। session को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और एक और पेपर दीजिए, फाइनल वन, ठीक है। एफर्ट्स आपके आप ही कोई रिजल्ट देंगे, ठीक है। बाकी जो नहीं कर रहा है उसको रिजल्ट भी नहीं आएंगे, है ना। जो करत है वही पावत है। सर डिनर कर लो प्लीज़, करेंगे, एक पेपर करवा दें आपका उसके बाद।